नमस्कार साथियो आज के जो कोर्ट केसिज थी उनके बारे में ओफिसियल अब जो डेट है वो आ चुकी है HSC वर्सिज जो राहुल एंड अधर्स कोर्ट केसिज था CT गुरूप नमबर 567 को लेकर पांच नमबरों के सोशियोकिनोमिक क्राइटेरिया वाले केस को लेकर जितने भी कोर्ट केसिज थे उनपर काफी दमदार तरीके से बहस होई दोनों पकसों के दवारा HSC के जो वकील थे उनके दवारा और जो अपोजिशन के वकील थे उनके दवारा लेकिन किसी भी परकार का जो निरने है वो नहीं हो पाया और अगली जो डेट है वो दे दी गई 222 नमबर पर ये केस लगा था कोर्ट रूम नमर 17 में 28 फरवरी को लेकिन एक जो इसमें बात निकल कर आई है आज की जो सुनवाई हुई जो और जार सुनवाई उसमें ऐसा लग रहा था कि जो पांच नमबरों वाला कोर्ट केस किया हुआ है वो काफी स्ट्रोंग है और सायद पांच नमबर जो है वो हट भी जाएं क्योंकि कोर्ट की तरफ से जो सवाल जवाब पूछे गए थे HSC ने उनका जो जवाब है वो उतनी मजबूती से नहीं दिया जिससे ये लगे कि पांच नमबर जो है वो HSC के पक्समें फैसले के रूप में जाएंगे क्योंकि ये ऐसा कहा जजने कि ऐसा लग रहा है कि जो आप पांच नमबर दे रहे हैं सोशीयो एकनोमिक क्राइटिरिया के एक परकार से ये बैक डूर एंट्री है कैंडिडेट्स की जिसका कोई जो मजबूत अधार है वो नहीं है देने का मातर ट्रिपल पी के अधार पर जो पांच नमबर देना वो सही नहीं होगा उसकी जो वेरिफिकिशन है वो प्रत्री की से नहीं हो सकती केवल फैमिली आईडी के अधार पर देखने वाले बात होगी दोस्तों कि आगे जो 6 मार्च 2024 को सुनवाई होगी क्या वो अंतिम सुनवाई के रूप में होगी क्या उस तारी को ही फाइनल को ही फैसला आ पाएगा और अगर हम अब रिजल्ट की संभावनाओं को देखें क्या रिजल्ट अब आ सकता है क्योंकि अब अचार सहींता लगने में भी कोई ज़्यादा समय नहीं रह गया है दस मार्च के बाद कभी भी अचार सहींता लग सकती है ऐसे में अगर सरकार चाहे तो TGT जो चुए त सबसे पहले पूरा कर सकती है क्योंकि इसमें CT गुरूप CD की तरह पांस नमबरों वाला कोई लफड़ा नहीं है केवल 95 में से भी HSC अगर चाहे रिजल्ट निकाल सकती है जो कंडिडेट मेरिट में आएंगे 95 और 100 कोमन सूची में से उनका रिजल्ट निकाल सकती है और बा वाली बात होगी दोस्तों क्या HSC TGT का रिजल्ट निकालेगी लेकिन इतना जरूर है कि 6 मार्ट से पहले गुरूप C का और गुरूप D का अब जो रिजल्ट है वो नहीं आ सकता लेकिन TGT के रिजल्ट की जो संभावनाई है वो जरूर है अगर HSC चाहे तो वैसे CMB ये कह चुकी है कि हम 28-39 फरवरी तक 28-39 वकैंसी पूरी कर देंगे जो अभी तो सच परतीत नहीं होता लेकिन इतना जरूर है TGT का रिजल्ट निकाल कर ये जो बाती है वो जरूर हो सकती है दोस्तो देखने वाली बात होगी 6 मार्च को सुनवाई में क्या होगा इस वीडियो में इतना ही धेने बात